नमस्कार, मैं शिवम प्रेरणा, आप देख रहे हैं ek news 24। अभी अभी हुए कर्नाटक के चुनाव में कांग्रेस ने जीत हासिल कर ली है, जिसके बाद से अब सियासत खूब तेज है। बता दें कि इतने बड़े जीत के बावजूद भी कांग्रेस खुश नहीं है। दरअसल मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिए सिद्धरमैया और साथ ही उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेने वाले dk shivakumar अब भी खुश नजर नहीं आ रहे, ऐसा बयान उन्होंने खुद ही दिया है। उन्होंने कहा कि हम इस चुनाव से अब भी खुश नहीं है, हमें और भी ज्यादा काम करने की जरूरत है। हालांकि बीजेपी पर भी आरोप लगने लगे हैं कि बीजेपी कांग्रेस के जीत से बौखला गई है और इस पर भी तमाम तरीके के बयान निकलकर सामने आए हैं। लेकिन अब dk shivakumar का जो बयान है वो काफी ज्यादा विवादित होने वाला है, क्योंकि उन्होंने साफ तौर पर कह दिया है कि हम इस जीत से खुश नहीं है। उन्होंने क्या कहा है, चलिए एक बार ये भी देख लेते हैं। कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेने के एक दिन बाद dk shivakumar ने रविवार को कहा कि वह राज्य में पार्टी की प्रचंड जीत के बाद भी खुश नहीं है। बेंगलुरु में पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए शिवकुमार ने कहा कि विधानसभा चुनाव में हमें 135 से अधिक सीटें मिली, लेकिन मैं खुश नहीं हूं। मेरे या सिद्धरमैया के घर मत आना। शिवकुमार ने इसी के साथ अपना अगला लक्ष्य अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव को बता दिया है। उन्होंने कहा कि हमारा अगला लक्ष्य लोकसभा चुनाव है और हमें इससे भी अच्छे तरीके से लड़ना चाहिए। इससे पहले कर्नाटक के सीएम सिद्धरमैया ने शिवकुमार के साथ बेंगलुरु में केपीसीसी कार्यालय में पूर्व पीएम राजीव गांधी और उनकी 32वीं पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि भी अर्पित की। कर्नाटक के नवनिर्वाचित मुख्यमंत्री सिद्धरमैया ने भाजपा पर जुबानी हमला बोला है। सिद्धरमैया ने कहा कि pm modi आतंकवाद के बारे में बोलते हैं, लेकिन क्या वो बता सकते हैं कि किसी भाजपा नेता ने आतंकवाद के कारण जान गंवाई है? भाजपा कहती है कि कांग्रेस आतंकवाद का समर्थन करता है, लेकिन इंदिरा गांधी और राजीव गांधी जैसे कई कांग्रेसी नेता आतंकी हमलों में मारे गए। बता दें कि सिद्धरमैया राजीव गांधी की पुण्यतिथि कार्यक्रम में ये तमाम बातें बोलते हुए नजर आ रहे थे। कांग्रेस नेता राहुल गांधी और पार्टी महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने भी आज पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी को श्रद्धांजलि दी, जहां पर राहुल ने ट्वीट कर कहा कि पापा, आप एक प्रेरणा के रूप में यादों में हमेशा मेरे साथ हैं। राहुल गांधी ने राजीव गांधी के विभिन्न पलों का एक वीडियो साझा करते हुए हिंदी में ट्वीट भी किया। बता दें कि 1991 को आज ही के दिन तमिलनाडु के श्री पेरम्बदूर में एक चुनावी रैली के दौरान Liberation Tigers of Tamil Eelam के आत्मघाती हमलावर ने राजीव गांधी की हत्या कर दी थी, जिसके बाद आज उनकी पुण्यतिथि मनाई जा रही है और उन्हें श्रद्धांजलि भी अर्पित की जा रही है। तो जिस तरीके की बात आपने सुनी कि यहाँ पर कांग्रेस के तरफ से साफ बयान आ गया है कि जहाँ पर कांग्रेस के अपराधी होने का आरोप लगता रहता है, जहां पर बीजेपी ये डंका पीटती हुई नजर आती है कि हमारा ताल्लुकात दूर दूर तक अपराध से नहीं है। वहीं पर ये बात भी हम कहते हैं कि हमारे नेताओं ने आपराधिक घटनाओं में अपनी जान गंवाई है, लेकिन बीजेपी बस अपने एक ऐसे नेता का नाम बता दे जिन्होंने अपनी जान गंवाई हो। इस तरीके की बात कह दी है कांग्रेस ने साफ तौर पर, और बीजेपी को आज निशाने पर लेते हुए उन्होंने ये भी कह दिया है कि बीजेपी को तो हम सही समय पर सही बात याद दिलाएंगे और आने वाले वक्त में लोकसभा चुनाव में ही पता चलाएंगे कि आखिर जीत किसकी होती है। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही, और भी ऐसे ही तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए हमारे चैनल ek news 24। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद।